नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके नए वीडियो में। दोस्तों आज का वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, बहुत ही नॉलेजफुल होने वाला है। दोस्तों अगर आप समग्र की ekyc करते होगे तो आपको एक प्रॉब्लम जरूर आता होगा, otp problem. ये प्रॉब्लम दोस्तों हर किसी को आता है जो लोग ekyc करते हैं। मान लीजिए सी एस सी सेंटर वाला होगा, कियोस्क वाले हो गए, या फिर नॉर्मल लोग हो गए जो अपने खुद से ekyc करते हैं, सबको दोस्तों ये प्रॉब्लम का फेस करना पड़ रहा है। क्योंकि दोस्तों जो साइट है हमारा ये समग्र की, इसमें दोस्तों इतने सारे लोग एक साथ ekyc कर रहे हैं, इसी वजह से दोस्तों जो दिन में अगर आप KYC करते हैं तो उनको ज़्यादातर ये प्रॉब्लम देखने को मिलता है, और जो लोग रात में करते हैं उनको ये ज़्यादातर ये प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलता होगा। और अगर आप भी KYC करते होंगे समग्र की, तो दोस्तों आपको मैं बता दूं कि आप जब भी KYC करें तो सुबह के समय करें, सुबह सात बजे से नौ बजे के बीच। इधर दोस्तों अगर आप KYC करते हैं तो आपको बहुत जल्दी OTP आने का चांस रहता है, बहुत जल्दी OTP। मैंने सुबह के समय भी बनाया है और शाम के समय भी बनाया है, तो दोनों में दोस्तों मेरे को डिफरेंस लगा है कि सुबह के समय जब मैं KYC करता था नौ बजे से पहले तक के, तो OTP जल्दी आ जाता है, पाँच मिनट के अंदर ही OTP आ जाता है। और शाम को भी वही हाल है। मगर जो जब दिन में मैं करता हूँ दस बजे के बाद, एक बजे, बारह बजे या दो बजे या चार बजे, तो दोस्तों वही प्रॉब्लम होता है, कभी पंद्रह मिनट बाद आएगा OTP, कहीं आधे घंटे बाद, ऐसे ही OTP आता है, तो उसमें दोस्तों बहुत दिक्कत होता था। तो दोस्तों इसका एक ही सोल्यूशन था यही कि आप जब भी समग्र की ekyc करेंगे तो सुबह का समय करिए और शाम के समय करिए, इसमें दोस्तों बहुत जल्दी होता है और बहुत स्मूथली होता है। तो I hope दोस्तों अब आप समझ गए होंगे कि आपको किस समय समग्र की ekyc करना है otp problem से बचने के लिए। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो दोस्तों लाइक कर देना, और आपके मन में जो भी सवाल आ रहा है, डाउट हो रहा है, कुछ भी हो रहा है, तो कमेंट करके ज़रूर बता देना। तो चलिए दोस्तों आपसे मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक हमारी वीडियो देखते रहिए। Thanks for watching दोस्तों, good bye, take care, bye bye, जय हिंद, वंदे मातरम।